स्टूडेंट्स, एल्गी की क्लास में पुनः आपका स्वागत है। आज हम हमारा नया चैप्टर शुरू करेंगे, उडोगोनियम। उडोगोनियम हिंदी में हम इसको बुक्स में लिखा हुआ उडोगोनियम भी कहते हैं। ये आप देख सकते हो कि इस फोटोग्राफ के अंदर आपको ये जो ग्रीन कलर का पूरा रुई जैसा दिखाई दे रहा है, जैसे कि कॉटन से बिछा रखी हो ग्रीन कलर की, येलो कलर की, ये सब थैलस है उडोगोनियम का। पूरा उडोगोनियम पत्थरों पे अटैच है, पत्थरों के ऊपर चिपका हुआ है। ये पानी के ऊपर है, पानी के ऊपर उडोगोनियम का थैलस पूरा फैला हुआ दिखाई देता है। तो सबसे पहले हम इसका लेंगे क्लासिफिकेशन। ये उडोगोनियम के फिलामेंट्स, वो जो थैलस हमने भी देखा वो थैलस ऐसी इस तरह के फिलामेंट्स का, इस तरह के तंतुओं का बना हुआ होता है उडोगोनियम में। अभी हम इसकी डिटेल स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम लेते हैं classification. Division Chlorophyta, class Chlorophyceae, order Oedogoniales, family Oedogoniaceae और जीनस है उडोगोनियम। क्लोरोफाइटा और क्लोरोफाइसी, ये दो के कैरेक्टर्स हम पहले भी पढ़ चुके हैं, हमने बहुत सारे मेंबर्स क्लोरोफाइसी क्लास के किए हैं। आज हम कैरेक्टर्स पहले करेंगे ओडोगोनियल्स के, फिर ओडोगोनियसी के और उसके बाद स्टडी ऑफ ओडोगोनियम। तो सबसे पहले characters of Oedogoniales. Oedogonial order के अंदर आने वाले जितने भी मेंबर्स हैं वो जनरली फ्रेश वाटर होते हैं, यानी कि साफ पानी के अंदर, अलवणीय जल के अंदर पाए जाते हैं। अलवणीय जल भी ऐसा जो कि शांत और धीरे-धीरे बहता हुआ पानी होता है, मतलब बहुत तेज बहते हुए पानी में ओडोगोनियम दिखाई नहीं देगा आपको, ओडोगोनियम पाया ही नहीं जाता वहां पर। हाँ, जहां धीरे-धीरे पानी बह रहा है या बिल्कुल स्लो है, क्वाइट है, शांत है पानी, वहां पर आपको ओडोगोनियम मिल सकता है। इसकी कुछ स्पीशीज हैं जो टेरेस्ट्रियल हैं, जैसे कि ओडोगोनियम टेरेस्ट्रिस। ओडोगोनियम की, ओडोगोनियम क्या मतलब ओडोगोनियल्स के एक स्पीशीज है इस ऑर्डर के अंदर, ओडोगोनियम टेरेस्ट्रिस, ये जो है वो स्थलीय स्पीशीज है। बाकी ज्यादातर सारी एल्गी जो है इसके अंदर जितनी भी एल्गी पाई जाती हैं वो सब कैसी हैं, वो फ्रेश वाटर हैं। ओडोगोनियल्स के मेंबर एपिफिटिकली ग्रो करते हैं, यानी कि अधिपादपीय होते हैं, अर्थात दूसरे बड़े पादप जो पानी के अंदर उपस्थित हैं, जैसे कि बहुत सारे एंजियोस्पर्म्स होंगे उनकी पत्तियों के ऊपर प्रेजेंट हो सकते हैं, बहुत सारी एल्गी हो सकती जिसके ऊपर कि ये प्रेजेंट हो सकते हैं, तो ये एपिफिटिकली ग्रो करते हैं। इसके, इसके अंदर ओडोगोनियल्स के अंदर थैलस शाखित भी हो सकता है और अशाखित भी हो सकता है। थैलस जो है वो फिलामेंट से बना हुआ होता है, अभी आपको मैंने दिखाए थे फिलामेंट्स, वो फिलामेंट्स शाखित भी हो सकते हैं और अशाखित भी हो सकते हैं। शाखित फिलामेंट्स उडोक्लेडियम और बल्बोकिट के अंदर पाए जाते हैं, उडोक्लेडियम एंड बल्बोकिट में, और अशाखित फिलामेंट उडोगोनियम के अंदर पाए जाते हैं। ये सभी तरह के फिलामेंट्स आधार से चिपके हुए रहते हैं। Filaments are attached to the substratum by their basal cell called hold fast. ये सारे के सारे फिलामेंट्स सबस्ट्रेटम से अटैच रहते हैं और अटैचमेंट के लिए इनके अंदर एक स्पेशल सेल पाई जाती है, आधारीय कोशिका पाई जाती है, जिसको कि होल्ड फास्ट कहा जाता है या राइजोइडल सेल कहा जाता है। इसके फिलामेंट्स में जितनी भी सेल्स पाई जाती हैं सब की सब यूकैरियोटिक होती हैं और एक न्यूक्लियस, एक केंद्रकीय होती हैं, यूनिन्यूक्लिएट होती हैं और सिलेंड्रिकल होती है, सिलेंडर की शेप की होती है, ट्यूबुलर शेप की होती है। इनके अंदर जो न्यूक्लियस है वो पैराइटल होता है, परिधीय होता है, अर्थात सेल वॉल के, सेल के आस, सेल की जो वॉल है, मेम्ब्रेन है, उसके आसपास परिधि में न्यूक्लियस उपस्थित होता है। ओडोगोनियल्स के मेंबर में एपिकल और बेसल पोलैरिटी पाई जाती है। They are broader at anterior end. ये हमेशा एंटीरियर एंड की तरफ सेल्स इसकी चौड़ी होती हैं और पोस्टीरियर पीछे के भाग में जो कोशिका है वो थोड़ी सी पतली हो जाती है। और एपिकल सेल जो होती है इसकी थोड़ी सी डिफरेंट होती है, वो गोल होती है ऊपर से और बेसल सेल होल्ड फास्ट होती है। क्लोरोप्लास्ट इसके अंदर पैराइटल होता है, परिधि में ही क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और उसके अंदर बहुत सारे पायरिनोइड्स उपस्थित होते हैं। इनके अंदर सेल डिवीजन यूनिक होता है, यानी कि यूनिक का मतलब कि स्पेशल होता है by splitting of lateral walls of cells. होता क्या है कि इसके अंदर सेल की जो लेटरल वॉल्स हैं, पार्श्व की जो दीवारें हैं, वो विभाजित हो जाती है, फिर उनका न्यूक्लियस विभाजित होता है उस कोशिका का, जिससे कि एक से दो कोशिकाएं बनती हैं। इसका डिटेल हम अभी पढ़ेंगे। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन जूस्पोर्स के द्वारा होता है, चल बीजाणुओं के द्वारा अलैंगिक जनन पाया जाता है। जूस्पोर जो इसके अंदर पाए जाते हैं ओडोगोनियल्स के मेंबर्स में, वो उनके अंदर फ्लैजिला उपस्थित होते हैं और बहुत सारे फ्लैजिला होते हैं। वो फ्लैजिला अग्रभाग पे लगे रहते हैं, लेकिन वो एक रिंग में लगे रहते हैं। जो बहुत सारे फ्लैजिला हैं वो अग्रभाग में एक रिंग के अंदर, मतलब एक सर्कल के अंदर लगे हुए रहते हैं। लैंगिक जनन एडवांस ऊगैमस प्रकार का होता है। Sexual reproduction is advance oogamous, यानी कि अंड युग्मकी या विषम युग्मकी प्रकार का लैंगिक जनन पाया जाता है। इसकी ओडोगोनियल्स की कुछ स्पीशीज के अंदर बोने तंतु भी पाए जाते हैं, ड्वार्फ फिलामेंट्स, बोना तंतु। एक्चुअल में अभी हम ओडोगोनियम पढ़ेंगे तो उसमें बताएँगे कि ओडोगोनियम के अंदर मेल फिलामेंट्स ड्वार्फ होते हैं, बोने मेल नर तंतु जो हैं कुछ स्पीशीज के अंदर वो बोने होते हैं। तो ओडोगोनियल्स की कुछ स्पीशीज में ड्वार्फ फिलामेंट्स पाए जाते हैं।
उडोगोनियल्स के अंदर, इस ऑर्डर के अंदर केवल एक ही फैमिली आती है, ओडोगोनियसी। केवल एक फैमिली है ओइडोगोनियसी। उसके कैरेक्टर्स क्या हैं? इस फैमिली के अंदर भी केवल तीन जीनस हैं, केवल तीन जीनस आते हैं, उडोक्लेडियम, उडोगोनियम और बल्बोकीट। तीन तरह के प्लांट्स ही इसके अंदर उपस्थित हैं ओडोगोनियसी के अंदर। इसमें भी उडोक्लेडियम जो है वो टेरेस्ट्रियल है, स्थलीय है और उसके अंदर विषम तंतु की थैलस पाया जाता है, अर्थात इरेक्ट और प्रोस्ट्रेट दो तरह के फिलामेंट्स उपस्थित होते हैं, हेटेरोट्राइकस थैलस पाया जाता है। उडोगोनियम और बल्बोकीट एक्वेटिक होते हैं। इसी तरह से ओडोक्लेडियम और बल्बोकीट, इनके अंदर थैलस जो होता है उसमें जो फिलामेंट्स पाए जाते हैं वो शाखित होते हैं, जबकि उडोगोनियम के अंदर जो फिलामेंट्स हैं वो अशाखित होते हैं। अभी आपको दिखाते हैं, ये देखो, ये उडोक्लेडियम है। उडोक्लेडियम के अंदर ये आपको शाखन दिखाई दे रहा है, कोशिकाएं लंबी हैं, सिलेंड्रिकल हैं और ये शाखन इनके अंदर पाया जाता है। इसी तरह से ये बल्बोकीट है, इसके अंदर भी आपको ये शाखन दिखाई दे रहा है। इस तरह से ये शाखित बल्बोकीट की कोशिकाएं, ये भी लंबी हैं, सिलेंड्रिकल हैं। और ये ओडोगोनियम है, यहाँ पर आपको शाखन नहीं दिखाई दे रहा है, सेल्स लंबी हैं, सिलेंडर की शेप की हैं, लेकिन इनके अंदर शाखन नहीं पाया जाता है। तो इस तरह से तीन ही मेंबर हैं इस ऑर्डर के अंदर, इस फैमिली के अंदर, और तीनों में से दो ब्रांच्ड फिलामेंट्स वाले होते हैं और ओडोगोनियम जो है वो अनब्रांच्ड फिलामेंट्स वाला थैलस होता है। तो ये तो थे ओडोगोनियल्स और ओडोगोनियसी के कैरेक्टर्स। अब हम शुरू करते हैं ओडोगोनियम। तो सबसे पहले हम लेंगे ऑकरेंस ऑफ ओडोगोनियम या ओडोगोनियम किस तरह के वातावरण में पाया जाता है। ओडोगोनियम, ओडोगोनियम ग्रीक के दो शब्दों से मिलकर के बना है, ओइडोस और गोनोस। ओइडोस का मतलब होता है स्वेलिंग और गोनोस का मतलब होता है रिप्रोडक्टिव बॉडी, यानी कि इसके अंदर जो रिप्रोडक्टिव बॉडीज पाई जाती हैं वो फूली हुई होती हैं। ओडोगोनियम के अंदर रिप्रोडक्टिव बॉडीज फूली हुई पाई जाती है और वो बहुत कॉमन होती हैं। ओडोगोनियम सबमर्ज्ड होता है, यानी कि पानी के अंदर डूबा होता है और फ्रेश वाटर एल्गी है, एक्सक्लूसिवली फ्रेश वाटर, ये सिर्फ फ्रेश वाटर के अंदर ही पाई जाती है और स्लो रनिंग और क्वाइट वाटर के अंदर, मतलब धीरे बहते हुए पानी में और शांत पानी के अंदर पाई जाती है। इसकी बहुत सारी स्पीशीज नोन है। ओडोगोनियम की 400 स्पीशीज जो है वो नोन है, जिसमें से 200 स्पीशीज जो है वो इंडिया के अंदर रिपोर्ट की गई हैं। ये एपिफिटिकली एक्वेटिक प्लांट्स के ऊपर पाया जाता है, यानी कि जलीय पादप जो हैं बड़े-बड़े, उनके ऊपर ये अधिपादप के रूप में पाया जाता है।
एक्वेटिक प्लांट्स भी कैसे, जैसे फ्रेश वाटर के अंदर पाए जाते हैं, पॉन्ड्स के अंदर हैं, लेक्स के अंदर आपने देखा होगा बहुत सारे एंजियोस्पर्म्स जो होते हैं वो पाए जाते हैं, तो उनके ऊपर ये पाया जाता है। Mature filaments are free floating. जब इसके फिलामेंट्स परिपक्व हो जाते हैं तो इसके अंदर से होल्ड फास्ट खत्म हो जाता है और ये फ्री फ्लोट करते हैं, मुक्त रूप से तैरते रहते हैं। परंतु जब ये यंग होते हैं तब ये अटैच रहते हैं कहाँ पर, लकड़ी के ऊपर या एक्वेटिक एंजियोस्पर्म्स की पत्तियों के ऊपर या बड़े-बड़े एल्गी के प्लांट्स जो पाए जाते हैं या डेड प्लांट्स जो होते हैं उसके अंदर, पानी के अंदर, उनके ऊपर भी ये पाए जाते हैं और वहां पर ये होल्ड फास्ट के द्वारा अटैच रहते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि यंग जो होते हैं वो तो अटैच्ड होते हैं ओडोगोनियम के फिलामेंट्स और मैच्योर फिलामेंट्स जो है वो मुक्त रूप से तैरते रहते हैं। हाँ, इसकी एक स्पीशीज है ओडोगोनियम टेरेस्ट्रिस जो कि टेरेस्ट्रियल है, जो कि स्थल के ऊपर, स्थलीय है, मतलब जमीन के ऊपर पाई जाती है। इसकी कॉमन स्पीशीज जो इंडिया के अंदर प्रेजेंट हैं वो आप देख लो, Oedogonium caredicum, Oedogonium aster, Oedogonium elegans, Oedogonium aerolatum और ओइडोगोनियम आर्मीजेरम। ये इसकी कॉमन स्पीशीज हैं जो कि इंडिया के अंदर प्रेजेंट हैं। ये तो था कि ओडोगोनियम किस तरह के वातावरण में पाया जाता है। अब देखते हैं थैलस। हम जब कहते हैं थैलस, थैलस क्या है? थैलस फिलामेंट्स जब बहुत सारे इकट्ठे हो जाते हैं तो वो थैलस कहलाते हैं। तो ओडोगोनियम का थैलस आपने पहले स्लाइड में ही देखा था कि ग्रीन होता है और बहुकोशिकीय होता है, क्योंकि फिलामेंट्स जो है इसके अंदर बहुकोशिकीय फिलामेंट्स हैं, तो फिलामेंट्स, तो थैलस कैसा हुआ? थैलस ग्रीन, मल्टीसेलुलर और फिलामेंटस होता है। फिलामेंट्स जो होते हैं इसके येलो ग्रीन कलर के होते हैं और एक पूरी मैट, मतलब जिसको अपन कहते हैं दरी जैसी संरचना पानी के ऊपर या सबस्ट्रेटम के ऊपर बनाते हैं। ओडोगोनियम के अंदर फिलामेंट्स लंबे और अनब्रांच्ड होते हैं, लंबे और अशाखित होते हैं। Cells of each filaments are attached end to end and form uniseriate row. यानी कि एक फिलामेंट के अंदर कोशिकाएं एक के बाद एक लगी रहती हैं, लगातार लगी रहती हैं एंड टू एंड, और एक, एक कोशिका मोटा फिलामेंट बनता है। यूनिसीरिएट यानी कि एक कोशिकीय मोटाई होती है फिलामेंट की और बहुकोशिकीय फिलामेंट होते हैं। यदि फिलामेंट को हम ध्यान से देखें तो हमें उसमें तीन तरह की कोशिकाएं मेनली दिखाई देती हैं। एक फिलामेंट को अगर हम देखें, थैलस, थैलस के अंदर फिलामेंट और फिलामेंट के अंदर सेल्स। तो एक फिलामेंट को जब हम देखते हैं तो उसके अंदर तीन प्रकार की कोशिकाएं दिखाई देती हैं, बेसल सेल या राइजोइडल सेल या जिसको हम कहते हैं होल्ड फास्ट, और फिर एक दिखाई देती है एपिकल सेल और बीच में होती है मिडल सेल्स। हम इनका वन बाय वन स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले बेसल सेल जो कि सबसे नीचे की कोशिका होती है, it is the lower most cell of the filament. ये तंतु की सबसे नीचे की आधारभूत कोशिका होती है। ये सेल लंबी होती है और gradually narrow and towards the basal end.
यानी कि ये अग्रभाग की तरफ थोड़ी चौड़ी होती है और नीचे की तरफ आते आते ये थोड़ी सी नैरो हो जाती है, पतली हो जाती है और बेस पे आकर के फिर वापस फैल जाती है और एक डिस्क लाइक मल्टी लोब्ड मतलब बहुपालित संरचना बनाती है, जैसे उंगलियां सी निकली होती हैं, फिंगर शेप स्ट्रक्चर बनाती है। वो स्ट्रक्चर इसको आधार से अटैच होने में हेल्प करता है। तो इस सेल को हम कहते हैं होल्ड फास्ट, क्योंकि ये कलरलेस भी होती है। तो cell is long, gradually narrowed and towards the basal end it expands, यानी कि आधार के ऊपर ये फैल जाती है और फिंगर लाइक इसके अंदर स्ट्रक्चर्स निकल जाते हैं और डिस्क बनाती है, जिसके कारण से ये आधार से अटैच रहती है और इसको हम होल्ड फास्ट भी कहते हैं। और इसका काम क्या है बेसल सेल का? The function of the basal cell is to attach the filament to the substratum. Substratum से ये फिलामेंट को अटैच करके रखती हैं। दूसरी जो कोशिकाएं पाई जाती हैं वो एपिकल सेल, वो हर फिलामेंट के अंदर एक होती है। ये टॉप मोस्ट सेल होती है, it is a top most cell of the filament. The cell may be broadly rounded और acuminate and green in colour. ये एपिकल सेल जो होती है वो थोड़ी सी चौड़ी होती है और गोल होती है ऊपर से और ग्रीन कलर की होती है, यानी कि ब्लंट नहीं होती, तीखी नहीं होती है, आगे से शार्प नहीं होती है, बल्कि एक्यूमिनेट होती है, थोड़ी सी मुड़ी हुई होती है। कुछ स्पीशीज के अंदर जैसे कि ओडोगोनियम सीलिएटा एक स्पीशीज है, इसके अंदर apical cell hair like structure बनाती है, मतलब बाल जैसे पतली धागे नुमा संरचना बनाती है। फिर बाकी जो बीच की कोशिकाएं, एपिकल सेल और बेसल सेल के बीच में जो कोशिकाएं हैं उनको हम मिडल सेल्स कहते हैं। सारी कोशिकाएं एक जैसी होती हैं। सेल्स जो होती हैं वो रेक्टेंगुलर होती हैं, मतलब रेक्टेंगुलर आयता, आयताकार तो नहीं कहेंगे, चतुर्भुजीय होती हैं और लंबी होती हैं चौड़ाई की तुलना में, यानी कि चौड़ाई कम होती है, लंबाई ज्यादा होती है, इसीलिए हम कहते हैं कि वो सिलेंडर शेप होती हैं। फिलामेंट की जो बीच की कोशिकाएं हैं उनके अंदर कुछ कोशिकाएं ऐसी होती हैं जिनके ऊपर की रिंग लाइक स्ट्रक्चर पाया जाता है, ट्रांसफर बैंड लाइक या जिसको हम कहते हैं रिंग लाइक छल्ले नुमा संरचनाएं पाई जाती हैं, जो किसको हम कहते हैं कैप, एपिकल कैप कहते हैं। उन संरचनाओं को क्या कहते हैं? एपिकल कैप। और जिन कोशिकाओं में ये एपिकल कैप उपस्थित होती है उसको कहा जाता है कैप सेल्स। ये कैप या ट्रांसफर बैंड लाइक स्ट्रक्चर या रिंग लाइक स्ट्रक्चर जो है वो हेमीसेल्यूलोज के बने हुए होते हैं। और एक कोशिका में जितनी कैप्स उपस्थित हैं वो ये शो करती हैं कि उतनी बार ही उस कोशिका में विभाजन हुआ है। The number of caps on a cell indicates the number of cell divisions in that cell. यानी कि उस कोशिका में अगर दो बार विभाजन हुआ तो दो कैप सेल्स होंगी, चार बार विभाजन हुआ तो चार कैप सेल्स उपस्थित होती हैं। अभी आपको स्ट्रक्चर के साथ समझाते हैं। ये देखो, ये ओडोगोनियम के फिलामेंट्स हैं, अशाखित फिलामेंट्स हैं, लंबाई ज़्यादा है, चौड़ाई कम है। सबसे पहले हम इसकी बेसल सेल की बात करिए। देखो अब ये बेसल सेल है, ये कलरलेस होती है, नीचे से आपको कलरलेस दिखाई दे रही है, और नीचे की तरफ ये डिस्क बनाती है और फिंगर लाइक उंगली के नुमा संरचना इसमें बन जाती है। ये डिस्क इसको आधार से अटैच करके रखती है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये फ्लैटेंड डिस्क है, यहाँ पर ये कलरलेस सेल है होल्ड फास्ट, और ये नीचे से ऊपर से चौड़ी होती है और नीचे की तरफ जाते जाते ये नैरो होती जाती है, संकरी होती जाती है और नीचे की तरफ फ्लैट होकर के डिस्क बनाती है। एपिकल सेल, एपिकल सेल ये सबसे ऊपर जो होती है उसको हम एपिकल सेल कहते हैं। आप देखो यहाँ से ये गोल होती है, एक्यूमिनेट होती है, और सीलिएटा स्पीशीज के अंदर ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर बनाती है, बालों के जैसी संरचना बनाती है। ये बेसल सेल देख रहे हो आप, यहाँ पर ये डिस्क बनी, ये बेसल सेल है और ये एपिकल सेल है जिसमें कि हेयर लाइक प्रोजेक्शन पाया जाता है। अब आती हैं सारी ये बीच की सेल्स, मिडल सेल्स। ये सभी सेल्स एक जैसी होती हैं, लेकिन कुछ सेल्स के अंदर ये देखो आप रिंग लाइक संरचना या कैप जैसी स्ट्रक्चर पाई जाती है इसके अंदर। इन सेल्स को हम कहते हैं कैप सेल्स। ये वाली सेल्स क्या कहलाएँगी? कैप सेल्स। और इन संरचनाओं को हम कहते हैं एपिकल कैप्स। तो इस तरह से तीन तरह की कोशिकाएँ उडोगोनियम के फिलामेंट के अंदर पाई जाती हैं। यहाँ पर ये देखो आप कैप्स, यहाँ पर भी ये कैप, कैप सेल्स, ये कैप सेल कहलाएगी पूरी, और ये एपिकल कैप्स हैं। अगर ये चार एपिकल कैप हैं, जैसे यहाँ पर हम गिन सकते हैं तीन है, तो इसका कहने का मतलब ये है कि ये कोशिका तीन बार विभाजित हुई है। यहाँ पर भी ये तीन एपिकल कैप हैं, तो इसका मतलब कोशिका में तीन बार विभाजन हुआ है। तो इसी तरह से ये कैप सेल्स हो गई, ये एपिकल सेल हुई और ये बेसल सेल हो गई। तो तीन तरह की कोशिकाएँ इसके उडोगोनियम के फिलामेंट के अंदर पाई जाती हैं। तो ये तो थी थैलस ऑफ the Oedogonium. आज के लिए इतना ही, बाकी कल हम इसका करेंगे सेल का स्ट्रक्चर। अब ये जो थैलस है, थैलस के अंदर फिलामेंट्स थे, फिलामेंट्स के अंदर सेल थी। तो फिलामेंट्स कैसे होते हैं वो हमने देखा, उसमें कितनी तरह की सेल्स होती हैं वो हमने देख लिया। कल हम देखेंगे कि इन सेल्स का स्ट्रक्चर कैसा होता है, ये सेल्स अंदर से कैसी होती है, इनकी संरचना कैसी होती है, और फिर इस फिलामेंट की ग्रोथ किस तरह से होती है, ये हम कल पढ़ेंगे। तो थैंक you.